गुड मॉर्निंग बच्चों, सुप्रभात, हेलो। आज हम Prime और composite number के बारे में जानेंगे। हमने अपनी पिछली लेसन्स में factors के बारे में जाना था, ठीक है ना? चलिए एक बार अपना रिवीजन करते हैं, यानी याददाश्त ताज़ा करते हैं। एक उदाहरण लेते हैं। जगन को अनाज के गोदाम ले जाने के लिए एक ट्रॉली चाहिए थी। उसने एक ट्रॉली ली जो कि 12 बैग्स यानी 12 बैग्स एक साथ ले जाती है, और उसे किस तरीके से वो गोदाम में लगाएगा हमने सीखा था अपने पिछले factors के लेसन में। उसको पत-, किस तरीके से लगा सकता है, उसके बहुत तरीके हो सकते हैं 12 बैग्स को लगाने के, 12 12 के थप्पे लगाने के। तो उसके लिए हमने 12 के factors निकाले थे। 12 के क्या-क्या factors होते हैं वह हम दो तरीके से, मल्टीप्लिकेशन मेथड से या डिवीजन मेथड से निकाल सकते हैं। चलिए मल्टीप्लिकेशन मेथड से निकालने की कोशिश करते हैं। 1 से चालू करते हैं। 12 आता है क्या 1 के टेबल में? हाँ, 1 12 ज़ा 12। 2, 2 के टेबल में 12 आता है, 2 6 ज़ा 12। 3 के टेबल में आता है, हाँ जी, 3 4 ज़ा 12। 4 के टेबल में आता है, हाँ, 4 3 ज़ा 12। 5 में नहीं, 6 2 ज़ा 12 और 12 1 ज़ा 12। तो 12 के factors हो गए 1 2 3 4 6 और 12। 1 2 3 4 6 12, ठीक है ना? तो यह सब हमने पिछले लेसन में देखा था। तो हम कोई भी नंबर का फैक्टर निकालने के लिए जो दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं वो दोनों ही नंबर के factors होते हैं। जैसे 6 के factors में 2 मल्टीप्लाई बाय 3 किया तो 2 भी और 3 दोनों 6 के factors है, याद रखिए, ठीक है ना? तो चलिए नंबर 1 से चालू करते हैं और नंबर 10 तक जाते हैं और सभी के factors लिखते हैं। 1 का तो एक ही फैक्टर होता है 1, ठीक है ना? 2 के कितने फैक्टर है? 1 और 2। 3 के फैक्टर होते हैं 1 और 3। 4 के है 1, 2 और 4। ऐसे करते करते सारों के लिखते हैं। जैसे 10 के फैक्टर है 1, 2, 5 और 10। और फिर यहाँ पे हम लिखते हैं हर एक नंबर के कितने फैक्टर है। एक के फैक्टर एक ही है, दो के दो फैक्टर से 1 और 2, तीन के दो फैक्टर से 1 और 3, चार के 1, 2 और 4 तीन factors है, 6 के चार factors है 1, 2, 3 और 6। ऐसे करते हुए हम सबको लिख दिए। 10 के कितने factors है? 1, 2, 4, 5 और 10, चार factors है तो 4 लिख दिए। तो इस टेबल में आप एक रोचक चीज देखेंगे, कुछ नंबर के दो factors है, कुछ नंबर के दो से ज़्यादा factors है और एक ही नंबर का एक फैक्टर है जो कि वन है। है ना रोचक चीज? टेन के के दो से ज़्यादा factors है, एट के भी दो से ज़्यादा factors है, बट टू, थ्री, फाइव, सेवन इन सभी के दो factors है, अलग अलग factors है बट नंबर ऑफ factors दो है। कौन कौन से नंबर्स है? टू, इसके दो factors क्या क्या है? वन और टू, थ्री इसके factors है वन और थ्री, फाइव इसके factors है वन और फाइव, सेवन इसके factors है वन और सेवन। और भी ऐसे नंबर्स होते हैं जैसे कि इलेवन, थर्टीन, इसको जब आप कॉपी में करेंगे इनके फैक्टर भी निकलेंगे दो ही फैक्टर, बट इतना बड़ा नंबर है थर्टीन, बट वन और थर्टीन इसके factors है। तो जो नंबर्स जिनके दो factors होते हैं वन और वह खुद नंबर, इन्हें prime numbers कहते हैं। जैसे कि थर्टीन, इलेवन, सेवन, फाइव, थ्री, टू, इन सभी नंबरों के दो factors है। एक तो होता है factors उसमें वन और दूसरा फैक्टर होता है वन नंबर खुद ही। थर्टीन के फैक्टर है वन और थर्टीन, इलेवन के फैक्टर है वन और इलेवन, सेवन के फैक्टर है वन और सेवन इत्यादि। यह सभी नंबर prime numbers कहलाते हैं। और कुछ नंबर होते हैं जिनके दो से ज़्यादा factors होते हैं, जैसे कि सिक्स, उसके फैक्टर से वन टू थ्री सिक्स, एट है जिसके फैक्टर से वन टू फोर एट, फोर है जिसके फैक्टर से वन टू फोर, ऐसे बहुत से नंबर, नाइन है जिसके फैक्टर से वन थ्री नाइन। तो जो नंबर्स जिनके दो से ज़्यादा factors होते हैं उन्हें composite numbers कहलाते हैं। ठीक है ना? जिनके दो ही factors होते हैं वह prime numbers, और जिनके दो से ज़्यादा होते तीन चार पाँच छः जितने factors होते हैं वह composite numbers कहलाते हैं। पर फिर आप सोच रहे होगे वन का क्या करें, वन का तो एक ही फैक्टर होता है खुद वन, तो यह ना तो prime हुआ क्योंकि prime numbers में दो factors होते हैं, composite number में दो से ज़्यादा होते हैं, तो वन को क्या कहेंगे? वन ना prime है ना composite, number one is one. ठीक है ना? तो prime numbers हो गए जिनके दो factors है, खुद नंबर और वन। composite numbers हो गए जिनके दो से ज़्यादा factors है और वन जिसके सिर्फ एक फैक्टर है। ठीक है ना? है ना रोचक बात? चलिए आज इस लेसन के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे, बाय बाय।